मोहित अहरवार और आज का अपना टॉपिक है muscle spindle. Muscle spindle का मतलब होता है मसल से रिलेटेड कुछ चीज़ है और स्पिंडल शेप्ड है। तो muscle spindle क्या होती होगी? Muscle spindle is a spindle shaped proprioceptive sensory end organ जो क्या करता है, रिस्पॉन्स देता है स्ट्रेच ऑफ स्केलेटल मसल। वहाँ स्केलेटल मसल में कितना स्ट्रेच हो रहा है, कोई चीज़ उठाने में किस तरह का contraction होता है, तो उसको जो रिस्पॉन्स करता है वह एंड ऑर्गन है, ठीक है। It is also called stretch receptor. तो स्ट्रेच रिसेप्टर भी कहते हैं, जो क्या होता है स्केलेटल मसल के कितना स्ट्रेचिंग हो रहा है उसको सेंसेशन को रिसीव करता है और उसको रिस्पॉन्स करता है। तो स्ट्रक्चर क्या होती है स्पिंडल, जो muscle spindle रहती है उसकी क्या स्ट्रक्चर रहती है? तो इसमें क्या होता है, spindle muscle has a central bulk portion and two tapering end. तो एक तो सेंट्रल पोर्शन होता है, सेंट्रल बल्क मतलब इस तरह से मोटा पोर्शन होगा और दो टेपरिंग एंड रहेंगे, ठीक है। Each muscle spindle is form by पाँच से बारह इंटरफ्यूजल फाइबर्स, जो क्या कहते हैं मॉडिफाइड स्केलेटल मसल फाइबर्स होते हैं, जिन्हें एक्स्ट्राफ्यूजल फाइबर्स बोलते हैं। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हैं ये स्केलेटल मसल फाइबर हैं रियल वाले। तो इस तरह से स्केलेटल मसल फाइबर्स हो जाते हैं बहुत सारे, ठीक है। ये पूरे के पूरे क्या हो गए, स्केलेटल मसल फाइबर्स। उसके बीच में आ जाते हैं इंट्राफ्यूजल फाइबर्स, इनको क्या बोला है, एक्स्ट्राफ्यूजल फाइबर्स। इनको क्या बोला है, इंट्राफ्यूजल फाइबर्स, ठीक है, इंट्राफ्यूजल फाइबर्स। तो इन्हीं बीच वालों को क्या बोल रहे हैं, muscle spindle, muscle spindle, ठीक है। तो इनमें क्या हो रहा है, दो टेपरिंग एंड आ रहे हैं, यहाँ पे ये टेपरिंग एंड आ रहे हैं और बीच में ये बल्क पोर्शन आ रहा है। Intrafusal fibers place parallel to intrafusal fibre extrafusal fibers. तो इंट्राफ्यूजल फाइबर आप देख रहे हैं उसके पैरेलल प्लेस्ड हैं, ठीक है। Intrafusal fibers thin and straight striated, तो स्ट्राइटेड भी ये भी रहते हैं। Central portion of intrafusal fibers does not contract because it has, इसके पास क्या नहीं होता है, या तो कम रहते हैं या बहुत ही मतलब होते ही नहीं है एक्टिन और मायोसिन मॉलिक्यूल्स, इनकी वजह से तो contraction होता था, तो इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, रिसेप्टर की तरह ये काम करने लगता है। ओनली एंड पोर्शन कॉन्ट्रैक्ट, तो ये इसमें देख सकते हैं आप, बताया गया है कि नो कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, बीच वाले पार्ट में कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन नहीं रहता है, तो इस वजह से रिसेप्टर की तरह काम करता है, जबकि जो एंड पोर्शन रहते हैं उनमें क्या होता है, मायोसिन और एक्टिन होता है, इस वजह से इसमें क्या होता है, contraction होता है, ठीक है। टाइप देख लें इंट्राफ्यूजल फाइबर्स के, तो दो तरह के होते हैं, एक होता है न्यूक्लियर बैक फाइबर्स, होते हैं न्यूक्लियर चेन फाइबर्स। मतलब जो बीच में जो फाइबर्स पाए जा रहे हैं वो दो टाइप के पाए जा सकते हैं, या तो बैक टाइप के या चेन टाइप के। बैग और चेन का मतलब क्या होता है, देखिए बैग में क्या अपन बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं और एक चेन में क्या होते हैं, कुछ एक चीज़ें रख सकते हैं। तो बैग टाइप का ये और ये चेन टाइप का, तो इसमें कोई चीज़ें रखेंगे तो अपन लाइन टू लाइन रखनी पड़ेंगी, और बैग में तो कहीं भी कुछ भी बिखरा दो इस तरह से, इस तरह से हो सकता है ना, ठीक है। तो बस यही अंतर देखने वाले हैं। Nuclear bag fibers, nuclear bag fibers में क्या होता है, central part enlarge like a bag and contain many nuclei, तो इसमें बहुत सारे न्यूक्लियाई लिए रहते हैं, ठीक है। जबकि न्यूक्लियर चेन फाइबर्स में सेंट्रल पोर्शन क्या होता है, नॉट बल्क्ड, मतलब वो मोटा फूलता नहीं है, मोटा टाइप का नहीं होता है। And nuclei are arrange in centre in form of chain, तो चेन के रूप में सेंटर में पाए जाते हैं, ठीक है।
ये डायग्राम में आप देख सकते हैं, ये वाला है न्यूक्लियर चैन फाइबर, ये न्यूक्लियर बैक फाइबर, आपको देख के ही लग रहा होगा, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं कि नर्व सप्लाई क्या होती है। ये तो मैंने स्ट्रक्चर बता दी, नर्व सप्लाई क्या होती है muscle spindle की, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें स्पेशल टाइप की नर्व सप्लाई पाई जाती है। Innervated both sensory and motor nerve, तो ये पहला ऐसा रिसेप्टर है जो कि दोनों के दोनों सेंसरी और मोटर दोनों नर्व से सप्लाई हो रहा है, दोनों से इनर्वेशन हो रहा है इसका। ओनली रिसेप्टर है both sensory and motor nerve supply. Sensory nerve supply में क्या होता है, Each spindle supply primary sensory nerve और सेकेंडरी सेंसरी नर्व। तो इसमें क्या होता है, प्राइमरी सेकेंड प्राइमरी और सेकेंडरी सेंसरी नर्व होती है। अब प्राइमरी सेंसरी नर्व क्या करती है, Nerve fibre belong to alpha type one type की एक नर्व होती है, हैज़ टू ब्रांचेस, दो ब्रांच होती हैं, one supply central portion of nuclear back fibres और other end central portion of nuclear chain fibres. मतलब ये रहा प्राइमरी टाइप का, तो इसके दो पोर्शन हैं, एक तो न्यूक्लियर बैक फाइबर्स को सप्लाई कर रहा है और एक न्यूक्लियर चेन फाइबर्स को सप्लाई कर रहा है। और किसके रूप में सप्लाई कर रहा है, ये रिंग टाइप की बना रहा है, तो इसको इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, annulo spiral ring, annulo spiral ending, इस तरह से एंड हो रहा है, ठीक है। और जो सेकेंडरी सेंसरी नर्व फाइबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, ए बीटा टाइप या टाइप टू के फाइबर्स होते हैं, जो innervate only nuclear chain fibres like petal flowers called flower spray ending. मतलब जो सेकेंडरी टाइप के रहते हैं वो केवल न्यूक्लियर चेन फाइबर्स को फ्लावर स्प्रे एंडिंग के टाइप में, मतलब इस तरह से जब सप्लाई करते हैं ना तो एक फ्लावर टाइप का बना लेते हैं, उस तरह के स्ट्रक्चर बोलते हैं फ्लावर स्प्रे एंडिंग। तो ये केवल न्यूक्लियर चेन फाइबर्स को ही सप्लाई करते हैं, ठीक है, सेकेंडरी वाले। मोटर नर्व सप्लाई, अब मोटर नर्व सप्लाई देख लेते हैं। Motor nerve fibres supply muscle spindle belong to gamma gamma nerve fibres. तो गामा नर्व फाइबर्स मतलब अब गामा मोटर न्यूरॉन से रिलेटेड रहेंगे, मतलब जब गामा मोटर फाइबर से रिलेटेड कोई भी न्यूरोट्रांसमीटर सिक्रीट होगा तो ये काम करेंगे, ठीक है। Motor nerve supply to nuclear back fibres, तो न्यूक्लियर बैक फाइबर्स के लिए किस तरह से मोटर सप्लाई होती है, प्लेट टाइप की एंडिंग के रूप में, इस तरह से प्लेट टाइप की बना लेते हैं, इस तरह से एंडिंग रहती है। ये dynamic gamma efferent nerve fibres भी बोलते हैं इनको। डायनामिक इसलिए बोला क्योंकि ये जो फाइबर्स हैं ये जब कोई एक मूवमेंट कर रहे हैं अपन हैंड का या पैर का या किसी का भी, तो उस टाइम पे कितना मूवमेंट करना है और कितना मतलब ताकि इंजरी ना हो जाए या ओवर स्ट्रेच ना हो पाए, तो उस टाइम पे ये काम करते हैं, ठीक है। वो कुछ ना कुछ जब मूवमेंट हो रहा हो तो इस वजह से इसका dynamic gamma efferent nerve fibres भी बोल देते हैं। इफरेंट क्यों? क्योंकि मोटर लगा हुआ है, ठीक है। Motor nerve supply to nuclear chain fibre, supply dividing in many branches. तो इसमें क्या होती है, अलग अलग ब्रांचेस में डिवाइड हो जाता है। उसमें प्लेट बना ली, form network called trail ending. तो इसमें क्या होता है, बहुत सारे नेटवर्क बना लेते हैं ये ट्रेल एंडिंग के रूप में, ये नेटवर्क टाइप बना रहा है और यही नर्व कुछ कुछ फाइबर्स रहते हैं इसके, तो न्यूक्लियर बैक को भी सप्लाई हो कर देते हैं। It is also known as static gamma efferent, static gamma efferent, क्योंकि ये जो रुके हुए मूवमेंट्स रहेंगे, रुके टाइम पे किस तरह से स्ट्रेच है मसल, जब मूवमेंट नहीं हो रहा है तो उस टाइम पे ये काम करता है, तो स्टैटिक गामा इफेक्ट भी बोल सकते हैं या इफरेंट नर्व भी। सॉरी, इसको करेक्ट कर लेना, गामा इफरेंट Nerve fibre. Sometimes give branch to nuclear back fibres also. तो ये न्यूक्लियर बैक फाइबर्स को भी कम कई टाइम ब्रांच देती है, ये दे रहे हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं फंक्शंस। फंक्शंस क्या होते हैं। Muscle spindle give response to change in the length of muscle. तो ये किसके लिए रिस्पॉन्स देते हैं, मसल के लेंथ में क्या चेंज हो रही है। अगर लेंथ में थोड़ा सा भी चेंज हुआ तो muscle spindle एक्टिवेट हो जाते हैं और फिर उसको क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कराने की कोशिश करते हैं, ठीक है। By detaching change in length of muscle, spindle play important role in preventing over stretching. तो जैसे ही कुछ ज़्यादा चेंज हुआ कि हाँ ज़्यादा मसल खींच रही है तो उसको ओवर स्ट्रेचिंग को रोकते हैं ये, ठीक है। Muscle spindle has two functions, दो फंक्शन होते हैं, by stretch reflex prevent over stretching of muscle fibre. तो जैसे ही अब उनको स्ट्रेच रिफ्लेक्स मिला कि हाँ मसल अब ज़्यादा खींच रही है या जो जितना होना चाहिए उसमें एक्शन उससे ज़्यादा हो रहा है तो ओवर स्ट्रेच होने से रोक लेती है। और साथ ही क्या होता है, म-, मैं, जो मसल फोर्स या मसल टोन को, मसल टोन को मेंटेन करने में भी ये साथ ही साथ रोल निभाती है। मसल फोर्स या टोन, टोन किस कितना जी, ये, ये जो वाला जो ओवर स्ट्रेचिंग वाला पॉइंट है ये डायनेमिक कंडीशन के लिए, ये वाला जो पॉइंट है ये स्टैटिक कंडीशन के लिए, ठीक है। तो ये रहा है आपका muscle spindle. इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़ना इसको। Thank you guys, please like share and subscribe the channel.